नमस्कार दोस्तों, बहुत स्वागत है आपका हमारे चैनल में। दोस्तों, आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं एक बहुत ही खास टॉपिक और बहुत ही खास ऑफर की जो Jio हम लोगों के लिए लेकर आया है। दोस्तों, अगर आप भी Jio यूज़र हैं और Jio को काफ़ी समय से यूज़ कर रहे हैं तो आपको पता ही होगा कि Jio हमारे लिए समय समय पर नए नए ऑफर लेकर आता रहता है। लेकिन यहाँ जो हम आज बात करेंगे वो बात यह है कि Jio से अब आप लोग ले पाएंगे लोन। Jio अपने यूज़र्स के लिए लेकर आया है एक लोन फीचर, यानी कि अब Jio से आप लोग लोन भी ले पाएंगे। और वो किस तरह का लोन होगा, क्या उसके फ़ायदे होंगे, क्या उसके बेनिफिट्स होंगे, इस वीडियो में हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। तो दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए, सब्सक्राइब के लाल निशान पर टच करके, ताकि आपको हमारी बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलती रहें। तो चलिए शुरू करते हैं। तो दोस्तों, जैसा कि हमने आपको बताया कि Jio अब देने वाला है अपने सारे यूज़र्स को लोन। तो दोस्तों, वो कैसा लोन है, किस तरह से आप उसे ले सकते हैं, उसके बेनिफिट्स क्या-क्या होंगे, इस वीडियो के अंदर हम इसी टॉपिक के ऊपर बात करेंगे। दोस्तों, हम Jio यूज़र हैं, हम बहुत टाइम से अब Jio यूज़ कर रहे हैं। अगर आप इस वीडियो को देख रहे हैं तो आप भी Jio ही यूज़ करते होंगे और हमें Jio से नए नए ऑफर्स की जो अब आदत हो चुकी है। तो यहाँ पर Jio अब लेके आ गया है अपने सभी यूज़र्स के लिए एक लोन जो कि डाटा की शक्ल में होगा। जी हाँ दोस्तों, हम बहुत सारा काम अपने इंटरनेट पर करते हैं और कभी भी हमारा इमरजेंसी में डाटा जब ख़त्म हो जाता है तो उसके लिए हम बहुत परेशान होते हैं। लेकिन यहाँ पर अब आप परेशान नहीं होंगे, अब आपको Jio देगा इमरजेंसी में data loan. जी हाँ, अब पाँच जी बी तक आप Jio से लोन ले सकते हैं डाटा के लिए। मान लीजिए कभी आपका इमरजेंसी में डाटा ख़त्म हो जाता है, ऐसी सिचुएशन कभी-कभी हो जाती है कि हम अपना रिचार्ज नहीं कर पा सकते और हमारा डाटा जो है वो ख़त्म हो जाता है। तो उस कंडीशन में अब आप क्या कर सकते हैं, आप Jio से ले सकते हैं पाँच जी बी तक data loan और उसके लिए आपको पेमेंट भी बाद में चुकानी पड़ेगी। तो उसके लिए आपको क्या करना पड़ेगा, अपने फ़ोन के अंदर माई Jio ऐप आप इंस्टॉल कर लीजिए। पहले से अगर कर रखी है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं करी तो आप ऐप को इंस्टॉल कर लीजिएगा और वहाँ पर अपना मोबाइल नंबर डालकर उसमें रजिस्टर हो जाइएगा। उसके बाद आपको करना क्या है, देखिए यहाँ पर भी आपको यहाँ पर ऑप्शन मिल जाएगा, नहीं तो आप ऊपर तीन लाइनों पे क्लिक करेंगे तो वहाँ पर क्लिक करने पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मोबाइल का। यहाँ पर मोबाइल के ऑप्शन पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहीं पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा emergency data loan. तो यहाँ पर मैं आपको emergency data loan की पूरी डिटेल यहाँ पर बताता हूँ। जैसे आप emergency data loan के ऊपर क्लिक करेंगे तो, तो देखिए इस तरह का एक पेज आ जाएगा। यहाँ पर आप क्लियरली यहाँ पर देख सकते हैं कि यहाँ पर अब आप एक एक जी बी करके पाँच जी बी तक data loan ले सकते हैं। जी हाँ, ये एक एक जी बी के पाँच वाउचर होंगे जिन्हें आप एक साथ भी यूज़ कर सकते हैं या एक एक जी बी करके पाँच बार यूज़ कर सकते हैं। और एक जी बी डाटा का जो चार्ज रखा गया है वो ग्यारह रुपये रखा गया है, क्योंकि अगर हम लोन ले रहे हैं तो उसको हमें चुकाना तो पड़ेगा ही, क्योंकि यहाँ पर फ्री की बात नहीं है, यहाँ पर लोन की बात हो रही है। तो एक जी बी डाटा की कीमत यहाँ पंद्रह ग्यारह रुपये होगी, यानी कि अगर आप पाँच जी बी डाटा यहाँ से लेते हैं तो पचपन रुपये आपको उसके लिए चुकाने पड़ेंगे। तो यहाँ पर हम प्रोसीड पर क्लिक करते हैं।
प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर एक ऑप्शन आ जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं एक जीबी का यहाँ पर वाउचर है और टोटल जो है वो पाँच जीबी यानी कि पाँच बार आप ले सकते हैं ग्यारह ग्यारह रुपये के हिसाब से, यानी कि पचपन रुपये में आप पाँच जीबी डाटा तक यहाँ से लोन ले सकते हैं इमरजेंसी। तो दोस्तों यहाँ पर आपको गेट इमरजेंसी डाटा पर क्लिक करना होगा और उसके बाद आपको यहाँ पर आपका वाउचर जो है वो मिल जाएगा, जिसके लिए आपको पेमेंट बाद में करनी पड़ेगी। और उसके लिए आपको देखिए अगर आप पूरी जानकारी चाहते हैं और भी, तो आप यहाँ पर क्लिक करके इस बारे में और भी पता कर सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी थी कि Jio अब आपके लिए लेकर आ गया है कि आप किस तरह से emergency data loan ले सकते हैं। तो दोस्तों ये जानकारी आपको कैसी लगी प्लीज़ हमें कमेंट करके बताएं। अगर अच्छी लगी हो तो इसे लाइक कीजिए, अपने दोस्तों परिवार के साथ इसे शेयर कीजिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। आपकी स्क्रीन के ऊपर सब्सक्राइब के लाल निशान के ऊपर टच करके और उसके बाद घंटे के निशान पर जरूर टच कीजिए ताकि आपको बनाई हुई नई नई वीडियो लगातार मिलते रहे। ये बिल्कुल फ्री होता है और आप इससे ज़्यादा से ज़्यादा फायदा उठा सकते हैं। तो अभी के लिए इतना ही, धन्यवाद।